दोस्तों नमस्कार, आधार कार्ड के विभाग की तरफ से दो नए सर्विस आधार कार्ड में चालू होने जा रहे हैं, जो कि आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। सबसे पहला अपडेट है, आप लोगों को कुछ इस तरह का मैसेज आया होगा और आने वाला है। Your Aadhaar is valid till first February 2024, please update the biometric free of cost at the nearest Aadhaar centre U I D A. तो चलिए, इसका हिंदी में मतलब है आपका आधार एक फरवरी 2024 तक वैध है, यानी कि आपका मान्य है एक फरवरी 2024 तक आधार कार्ड, उसके बाद मान्य नहीं रहेगा। कृपया निकटतम आधार केंद्र पर बायोमेट्रिक्स को निःशुल्क अपडेट करें, U I D A I. इस मैसेज का ये मतलब है, आप सरल शब्दों में समझे, एक फरवरी 2024 तक आपका आधार कार्ड वैध है, यानी कि आप इस्तेमाल कहीं पे कर सकते हैं। एक फरवरी 2024 के बाद आप आधार कार्ड को इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अगर आप एक फरवरी 2024 के बाद आधार कार्ड को यूज करना चाहते हैं, इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आपको आधार कार्ड में बायोमेट्रिक अपडेट कराना होगा निकटतम आधार सेंटर में जाकर, तभी आप एक फरवरी 2024 के बाद अपने आधार कार्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो डरने की कोई बात नहीं है, अभी बहुत लंबा समय है, आप कभी भी जाके आधार सेंटर में बायोमेट्रिक्स अपडेट करवा सकते हैं। तो चलिए दूसरी अपडेट की ओर बढ़ते हैं। आधार कार्ड दूसरी अपडेट जाने के लिए आपको welcome to my Aadhaar card के पोर्टल पे लॉगिन करना है। तो चलिए हम यहाँ पे लॉगिन कर देते हैं। इसके बाद आधार नंबर इंटर करेंगे, उसके बाद ये जो कैप्चा देख रहे हैं यहाँ पे इंटर करेंगे, उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। आपके आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी इंटर करके लॉगिन कर लॉगिन करने के बाद आपके सामने में ये पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, तो उनमें से एक ऑप्शन है डॉक्यूमेंट अपडेट, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन बताया जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं object of document update service. इसका ये मतलब है जब आप आधार कार्ड बनाए थे उस समय आपसे कोई भी वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं लिया गया था, चाहे एड्रेस प्रूफ के तौर पे, चाहे डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के तौर पे। तो यहाँ पे आपका डायरेक्ट आधार कार्ड बन गया था, लेकिन यहाँ पे आपको आधार कार्ड के साथ एक वैलिड डॉक्यूमेंट अपडेट करना पड़ेगा। आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट इसीलिए अपडेट करना पड़ेगा ताकि आधार कार्ड में जो आपका एड्रेस है उसको और भी मजबूत बनाने के लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट प्रूफ के तौर पे यहाँ पे आधार कार्ड में अपलोड करना पड़ेगा। जैसे आधार कार्ड के साथ एड्रेस मैच हो, डेट ऑफ बर्थ मैच हो, नाम मैच हो, वही आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट अपडेट करने के लिए आपको पच्चीस रुपया चार्ज देना होगा, उसके बाद ये पैसा जो रिफंडेबल नहीं होगा। हालांकि ये सर्विस अभी तक लाइव नहीं किया गया है, हाल ही में इस पोर्टल पे ये ऑप्शन जोड़ा गया है। जब एक लाइव किया जाएगा तो मैं आपको एक वीडियो बना के बता दूंगा किस तरह से आपको यहाँ पे आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट अपडेट करना है। तो ये था आधार कार्ड की तरफ से दो बड़े नए अपडेट। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आया है तो इस वीडियो में वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए और इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं किसी एक और नए अपडेट के साथ।